हेलो एवरीवन, chataka rasoi में आज हम बनाएंगे ढाबे वाली काली उड़द की दाल, जो कि सभी को बहुत पसंद होती है। तो आज हम वही बनाएंगे chataka rasoi में। इससे पहले आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो ये देखिए, उसके लिए सबसे पहले मैंने साबुत वाले जो उड़द होते हैं वो मैंने एक कटोरी लिए हैं और आधा कटोरी चने की दाल ली है। आप जिस भी बर्तन से नापेंगे उसे एक कटोरी का रेशो आपको काले साबुत उड़द का रखना है और आधा कटोरी चने की दाल, और दोनों को बहुत अच्छी तरह से धोकर भिगो दिया था मैंने एक घंटे के लिए। और भीगने के बाद फिर से इन्हें धो लिया और फिर हम इसे कुकर में डालकर इसमें पानी डाल देंगे। पानी थोड़ा ज़्यादा रखना है क्योंकि इसको गलने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है। और उबलते टाइम हम इसमें एक प्याज नॉर्मल कटा हुआ इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे। और अभी हमने थोड़ा सा नमक ऐड किया है, बाकी हम तड़के में ऐड करेंगे। और ये मसाले डालकर हम इसको मिक्स करके बॉईल करने के लिए रख देंगे और धीमी आंच पर हम इसमें लगभग चार से पाँच सीटी आने देंगे। तब तक हम तड़का तैयार कर लेते हैं। तड़के के लिए मैंने यहाँ पतीली ली है। पतीले में जो तड़का बनाएंगे हम और दाल बनाएंगे उसका टेस्ट थोड़ा डिफरेंट हो जाता है। तो सबसे पहले यहाँ हमने डाला है दो चम्मच देसी घी। घी गरम हो रहा है तब तक हम एक काम कर लेते हैं। यहाँ मैंने ली है एक हरी मिर्च और एक अदरक का टुकड़ा और इसको हम बहुत अच्छी तरह से कूट लेंगे क्योंकि इसका हमें एक पेस्ट बनाना है। फ्रेश कुटी हुई अदरक और हरी मिर्ची का जो पेस्ट होता है वो दाल में बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर देता है। तो आप जब भी ये दाल बनाएं तो उसमें ये पेस्ट ज़रूर डालिएगा। अब सबसे पहले मैंने इसमें ऐड की है हींग, जीरा, और हींग जीरे को बहुत अच्छी तरह से भुनने देंगे हम। और इसी के साथ वो हरी मिर्ची और अदरक वाला पेस्ट भी डाल दिया है और इसे भी हम बहुत अच्छी तरह से भून लेंगे क्योंकि ये सभी चीज़ें जितना भुनेंगी दाल में उतना ही अच्छा फ्लेवर आएगा। अब जब ये मसाला आपको लगे कि भुन रहा है तब हम इसमें डाल देंगे लहसुन और प्याज। और लहसुन और प्याज को भी बहुत अच्छी तरह से हमें भुनने देना है। ये जो दाल होती है ना, इसका ये जो मसाला हम बना रहे हैं ये ही अगर अच्छी तरह से नहीं बनेगा तो दाल में फ्लेवर नहीं आता है। तो मसाले को बहुत अच्छी तरह से आपको पकाना है। ये देखिए, थोड़ी देर बाद हमारी प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च सब चीज़ें बहुत अच्छी तरह से भुन चुकी हैं। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटे हुए टमाटर। तो टमाटर ना आपको प्याज को पूरी तरह से कुक नहीं करना है। टमाटर अब हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए, टमाटर भी हमने बहुत ज़्यादा बारीक नहीं काटे हैं। थोड़ा सा नमक हमने दाल में डाला था, बाकी जितना हम नमक है वो इस मसाले में डाल देंगे। लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर और गरम मसाला डालेंगे। थोड़ा सा अमचूर पाउडर डालेंगे।
नमक और तीखा आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये मसाले डालकर थोड़ा सा हरा धनिया और उसके जो पीछे वाली डंडियाँ होती हैं ना, वो भी हम इसमें डाल देंगे। हरे धनिए की सारी खुशबू उस डंडी में होती है तो वो भी हम इसमें बारीक काट कर डाल देंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करके इस मसाले को बहुत अच्छी तरह से पकने देंगे, जिससे कि सारे मसालों की खुशबू आ जाए इस तड़के। अब हम दाल चेक कर लेते हैं। दाल भी बहुत अच्छी तरह से कुक हो चुकी है। ये देखिए, मसाला भुन चुका है, घी भी इसमें से सेपरेट होने लगा है। और अब हम क्या करेंगे, थोड़ी देर और मसाले को भुनने देते हैं और फिर ये जो हमारी दाल है उबली हुई, उसको हम इसमें डाल देंगे। इस दाल को पकाने के लिए इसका जो मसाला है वो बहुत ही अच्छी तरह से भुनना चाहिए, तभी इस दाल में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और ये देखिए, दाल हमने सारी डाल दी है। अभी हम थोड़ा सा पानी और ऐड कर देते हैं क्योंकि हम इसे बहुत अच्छे से उबलने देंगे दाल को। ये दाल जितना ज़्यादा खदकेगी, इसमें उतना अच्छा मसालों का फ्लेवर आएगा। और ये थोड़ी ही देर बाद जब ये उबलने लगे दाल तो इसमें आप दो या तीन लौंग को फ्रेश कूट कर इसमें डाल दीजिए। बहुत ही अच्छा फ्लेवर देती है लौंग इस दाल में। और ये देखिए, दाल में थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है हमने। और हमारी ये ढाबे वाली दाल तड़का तैयार है। अभी हम इस पर एक तड़का और लगाएँगे। उसके लिए मैंने फिर से यहाँ दो चम्मच देसी घी लिया है और उसे अच्छी तरह से मेल्ट होने देंगे घी को। फिर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच देगी मिर्च। देगी मिर्च को ज़्यादा नहीं भूनना है क्योंकि वो जल जाती है। और ये वाला तड़का हम इस पर ऊपर से डाल देंगे। तो बस ढाबे वाली काली urad ki daal हमारी फटाफट से बनकर तैयार है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स। और मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और ये देखिए हमारी दाल बिल्कुल तैयार है और अब हम इसे सर्व कर लेंगे। आप इसको रोटी के साथ, नान के साथ, किसी भी चीज़ के साथ एंजॉय करिए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कैसी लगी आपको ये रेसिपी। ये देखिए, बस थोड़ा सा हरा धनिया और तड़का डालने के बाद परफेक्टली हमारी ढाबे वाली दाल तैयार है। लग रही है ना एकदम ढाबे जैसी दाल? तो बस जल्दी से आप भी इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करिए।